Hey gorgeous, hope you all are doing great. तो आज मैं यहाँ पर एक टेबल क्लॉथ को पेंटिंग करने वाली हूँ। तो सबसे पहले कलर के लिए फेविक्रिल के एक्रेलिक कलर, आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, कोई भी शेड के, बहुत सारे शेड आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर आ, कलर लेने से पहले ज़रूर यहाँ पर डेट ज़रूर चेक कर लेना। तो उसके नीचे आप कार्डबोर्ड का यूज़ कर सकते हैं, ये दोनों साइड पे भी आप इजीली यूज़ कर सकते हैं या फिर आप फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले ब्रश को पानी में अच्छे से भिगो के और अच्छे से पानी लेके इस तरीके से आपको सर्कल करना है। हाँ, सिर्फ पानी से ही करना है, कुछ कलर नहीं लेना है। अब यहाँ पर ब्रश में मैं यहाँ पर राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ, आप छः नंबर आठ नंबर कोई भी ब्रश यूज़ कर सकते हैं। और मनपसंद के एक्रेलिक कलर लेके इसके ऊपर ही एकदम गीला जब रहे उसके ऊपर ही आपको इस तरीके से करना है। बाद में ये अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी। अब फ्रेम के ऊपर करेंगे तो बहुत जल्दी ये अच्छे से स्प्रेड हो जाएगी। अभी ये छोटू सा है, बाद में ये बड़ी सर्कल बन जाएगी। जितने की आपने पानी से इसको सर्कल किया है उतना ही ये हो जाएगी। तो सारे में करना है। आ, अभी तो मैं थोड़ी थोड़ी गैप रख के कर रही हूँ, बट बाद में इसके अंदर अंदर भी डाल दूँगी, मतलब पूरा एकदम भर के मैं आ, कलर कर दूँगी। आप चाहे तो दोनों शेड यूज़ कर सकते हैं, दो चार जैसे कि आपको मन पसंद है। मैं यहाँ पर सिर्फ टील ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ, आप कोई भी शेड यूज़ कर सकते हैं आपके टेबल क्लॉथ के अकॉर्डिंग। इस तरीके से आप बेडशीट के ऊपर भी कर सकते हैं सेम तरीके से। तो ये देख सकते हैं इस तरीके से आपको स्प्रेड होगा। तो यही जो स्प्रेड है ना, यही इसकी खूबसूरती है। इसके साइड पे जो हल्का हल्का सा है ना, तो और जो जो खाली जगह पर था ना तो सारे में करना है। बट ये बहुत ज़्यादा बड़ा है ये टेबल क्लॉथ, तो मैं पता नहीं मैं पूरी कर पाऊँगी कि नहीं वीडियो के लिए, बट मैं ज़रूर दिखाऊँगी मैं जितना कर पाती हूँ। और इसको आप वॉश भी कर सकते हैं, कुछ नहीं होगा, यस कुछ भी नहीं होगा। और ब्रश में एक बार में बहुत ज़्यादा कलर लेके मत कलर करें, नहीं तो क्या हो जाती है वो बहुत कड़क टाइप का हो जाती है, हार्ड हो जाती है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। एकदम ब्रश में थोड़ी सी कलर लेके इस तरीके से आप कर, करना है। और इसको क्या है ना, ये पानी में आपको पहले आपको भिगो के फिर कर रहे हैं ना, तो ये थोड़ी सी कलर से आपको हो जाएगी आसानी से। और अब ये जो साइड पे थोड़ी थोड़ी गैप है उसके अंदर भी करना है, या आप चाहे तो खाली खाली भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर वाइट कलर से भी आप कर सकते हैं इस तरीके से अंदर में डॉट। मैं बहुत सारे कलर ऐड करके दिखाऊंगी आपको, आपको कौन सा अच्छा लगे आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर रेड कलर से भी मैं करके दिखा रही हूँ। अब यहाँ पर टर्कवाइज ब्लू, तो मुझे लग रहा है ये इसके ऊपर टर्कवाइज ब्लू ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप अपने पसंद के कर सकते हैं। हाँ, जो मैं बोल रही थी इसको वॉश भी कर सकते हैं। जैसे ये कलर करने के बाद 24 आवर्स के लिए इसको ऐसे रख दीजिए, कुछ मत करें। उसके बाद नेक्स्ट डे पे आप इसके बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना, और कुछ नहीं करना है। यहाँ पर मैं लेमन येलो कलर यूज़ कर रही हूँ, तो और कुछ नहीं करना है। और हमेशा इसको शेडो में ही सुखाइए, एक कड़े धूप में मत सुखाइए। और जब भी प्रेस करना है इसको आप बैक साइड पे प्रेस करें और वॉश के टाइम अब हाथ से यूज़ करें, हाथ से वॉश करें, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट इजी या फिर शैम्पू के साथ। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारे के साइड पे फ्लावर की जो बॉर्डर है ना, आई मीन आउटलाइन, वो नहीं कर रही हूँ, कुछ कुछ छोड़ रही हूँ, कुछ कुछ की सिर्फ फ्लावर के अंदर ही सर्कल बना रही हूँ इस तरीके से, साइड पे नहीं कर रही हूँ। आप चाहे तो पूरे में कर सकते हैं। तो यहाँ पर बॉर्डर के लिए मैं सेम टील ब्लू कलर ही यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो वो जो डार्क वाला है वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि टर्कोइज ब्लू, या फिर अपने पसंद के कोई भी शेड यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा आसान है, इसको ज़रूर ट्राई करें, आपको अच्छा लगेगा। और टेबल क्लॉथ, I mean ये Dining Table की क्लॉथ है एक्चुअली। तो यहाँ पर देखिए मैंने इतना तो कर लिया है और मैंने गैप भी ज़्यादा नहीं रखा है। और मैं क्या करूँगी, Dining Table के ऊपर इसको प्लेस करके अच्छे से ये कंप्लीट होने के बाद और फिर इसके ऊपर कोई ट्रांसपेरेंट शीट में रख दूँगी ताकि ये गंदा ना हो और मुझे ज़्यादा वॉश नहीं करना पड़े, क्योंकि ये अल्टीमेट ये कलर ही है तो अब बहुत ही मिनिमम वॉश करें तो ही अच्छा है। तो ये देख सकते हैं मैंने पूरा तो कंप्लीट नहीं कर पाई क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। आप कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना आपको ये कैसी लगी। Thank you, bye bye.